हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और सर्दियों को एंजॉय कर रहे होंगे। तो चलिए आज हम बनाएंगे आलू पालक की सब्जी। आपने पालक पनीर तो बहुत खाया होगा, लेकिन अगर आप ये वाली सब्ज़ी ट्राई करोगे तो आप पालक और पनीर की सब्ज़ी भी भूल जाओगे। ये इतनी टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं ये रेसिपी बनाना। आलू पालक की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिए हैं मीडियम साइज़ के तीन कच्चे आलू, जिनको मैंने अच्छे से वॉश करके छील कर काट लिया है। अब हम इन आलू के पीसेस को लेंगे एक बाउल में और उसमें हम एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च और एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। साथ ही दो चम्मच हमें चावल खाने वाली जो चम्मच होती है घर में, उसी से दो चम्मच डालनी है दही और इनको अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब हम लेंगे ढाई सौ ग्राम पालक, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करके काट लिया है और काटने के बाद हम इसको लेंगे एक कुकर में, साथ ही उसमें स्वादानुसार नमक और आधा चमचा पानी डालकर इसमें दो से तीन सीटियाँ लगाएंगे। दो से तीन सीटियाँ लगने के बाद आप देख सकते हैं कि पालक हमारा अच्छे से गल चुका है। अब हम इसको ठंडा करेंगे कुछ देर के लिए, पाँच से सात मिनट के लिए, और जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसको मिक्सी के जार में डालकर हम पीस कर एक साइड रख लेंगे। अब हमने जो आलू मैरिनेट होने के लिए रखे थे उनको भी 10 से 15 मिनट हो चुकी है। तो अब हम कढ़ाई में लेंगे एक चमचा तेल। आप कोई भी कुकिंग ऑयल यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं और उसमें हम ये आलू डाल देंगे। हमें इन्हें इसमें पकाना है पाँच से सात मिनट और मीडियम आंच पर ही हमें इनको पकाना है। बीच-बीच में हमें इनको चलाते रहना है ताकि सारे जो आलू है वो हमारे अच्छे से पक सकें। आप देखेंगे कि कुछ मिनट के बाद इनका कलर थोड़ा चेंज होने लगेगा और ये लाइट गोल्डन कलर के होने लगेंगे। तो आप देख सकते हैं कलर आलू का चेंज होने लगा है। अब हम इनको इस तेल से निकाल लेंगे और एक प्लेट में रख लेंगे और कढ़ाई में जो हमारा बचा हुआ तेल है उसी में हम आगे की सब्ज़ी बनाएंगे। आप देख सकते हैं कि कढ़ाई में काफ़ी तेल बचा हुआ है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा और जीरा जैसे ही चटकने लगे तो तुरंत हमें यहाँ पर डालनी है बारीक कटी हुई प्याज, जो कि मैंने मीडियम साइज़ की काट कर रखी थी। एक से दो मिनट भूनने के बाद हम यहाँ पर जिंजर और गार्लिक पेस्ट भी इसमें ऐड कर देंगे और इसको धीरे-धीरे ऐसे ही चलाएंगे। साथ ही हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी और एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर भी डाल देंगे। और आप देख सकते हैं कि छोंक हमारा भुन चुका है अच्छे से। अब हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर यहाँ पर लिया है और हरी मिर्च भी मैंने इसी में काट दी है। इसको एक से दो मिनट हमें भूनना है और फिर इसको हमें ढक के रख देना है तीन से चार मिनट। साथ ही हम यहाँ पर स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे और इसको ढक कर रख देंगे। चार से पाँच मिनट बाद जब हम देखते हैं तो हमारा जो टमाटर है वो अच्छे से गल चुका है और इसको हम थोड़ा सा प्यूरी टाइप बना लेंगे। अब हम यहाँ पर डालेंगे जो हमने पालक ग्राइंड करके रखा था वो हम इसमें डाल देंगे और साथ ही आधा ग्लास डालेंगे हम यहाँ पर पानी। और जब इसमें उबाल आने लगे तो उबाल आने के बाद हम इसको ढककर रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए और धीमी धीमी आंच पर इसको पकने देंगे। आप देखेंगे कि जब तीन से चार मिनट बाद हम इसको देखेंगे तो इसका कलर देखिए पूरी तरह से चेंज हो चुका है और कितना अच्छा कलर इसके ऊपर आया है।
अब हम यहाँ पर जो हमने आलू फ्राई किए थे वो भी इसमें डाल देंगे और फिर से हम इसे दो से तीन मिनट पकाएंगे ढककर। और दो से तीन मिनट बाद जब हम इसको देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमारी सब्जी के ऊपर कितना अच्छा कलर आया है। तो फ्रेंड्स, है ना अच्छी रेसिपी? तो आप ज़रूर ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको और भी ढेर सारी ऐसी वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस टाइम से मिल सके। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।